नमस्कार, आप देख रहे हैं India News. मैं हूं आपके साथ कंचन जैसवानी। India News की पूरी टीम की तरफ से आपको ढेर सारी बधाई। I wish you a very happy and great new year ahead. 2023 may it be full of all the happiness. This 2023, इस साल कई सारे राज्यों में चुनाव होने वाले हैं और सबकी नज़रें टिकी हुई है कि क्योंकि 2024 लोकसभा चुनाव है, rahul gandhi की भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, कमलनाथ की तरफ से कई तरह सारे बयान सामने आ रहे हैं। कमलनाथ के साथ साथ बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी बयान सामने दे दिया है कि मैं PM बनने की रेस में नहीं हूं और अगर rahul gandhi PM उम्मीदवार होना चाहते हैं तो मुझे कोई ऐतराज़ नहीं है। सबकी नजरें इस वक्त एक ही बात पर टिकी हुई है कि क्या rahul gandhi, क्या कांग्रेस पार्टी जो 2014 से सेंटर में नहीं आई है वो तमाम पार्टियों को अपने साथ एक साथ समन्वय बनाकर ले चल सकती है, क्योंकि एक नज़र आपको टीएमसी पर भी डालनी पड़ेगी। ममता बनर्जी जिस तरह से पश्चिम बंगाल में बहुमत के साथ दूसरी बार उनकी सरकार बनी थी, उसके बाद क्या आने वाले समय में, क्या 2024 में वो rahul gandhi के साथ खड़ी हुई नजर आएंगी? क्योंकि जब बंगाल का चुनाव हुआ था तो कांग्रेस पार्टी इन्हीं के साथ, इनके साथ अलायंस में मिलकर चुनाव लड़ी थी। हालांकि rahul gandhi वहां पर नहीं पहुंचे थे जब प्रमोशन या कैंपेनिंग चल रही थी। इन सब के बीच में 3 जनवरी को rahul gandhi की भारत जोड़ो यात्रा यूपी में जानी है। अखिलेश यादव, मायावती, जयंत चौधरी सबको निमंत्रण दिया गया है। देखने वाली बात ये होगी कि आखिर rahul gandhi की भारत जोड़ो यात्रा में उत्तर प्रदेश में कौन बड़े दिग्गज नेता आते हैं। और यूपी की भी, जब भी हम यूपी की बात करते हैं तो UP is not just an state. ऐसा कहा जाता है कि दिल्ली का रास्ता उत्तर प्रदेश से होता हुआ जाता है। 80 लोकसभा सीटें हैं यूपी की, सबकी नज़रें यूपी पर टिकी हुई है। इससे पहले भी अखिलेश यादव और कांग्रेस जो है साथ मिलकर चुनावी मैदान में उतर चुके हैं। अखिलेश मायावती भी चुनावी मैदान पर उतर चुके हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के सामने कोई बीजेपी को तोड़ नहीं पाया, कोई भी गठबंधन क्यों न किया हो। इस बार के जो चुनाव हुए थे यूपी के विधानसभा चुनाव, तब समाजवादी पार्टी और जयंत चौधरी एक साथ थे, लेकिन उसका भी कोई तोड़ बीजेपी के सामने कुछ भी नहीं निकल पाया। भारतीय जनता पार्टी की प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनी है। देखना ये होगा और देखना दिलचस्प होगा क्योंकि 2023 में कई सारे विधानसभा असेंबली इलेक्शंस होने वाले हैं। क्या ये असेंबली इलेक्शन आने वाले 2024 में लोकसभा चुनाव में आ, सत्ता परिवर्तन के काबिल हो सकते हैं, या फिर जो सबसे बड़ा क्वेश्चन है, जो नहीं भी तो 2014 से हम सभी इस सवाल को लेकर पूछ रहे हैं कि क्या मोदी का अब तक कोई विकल्प किसी भी opposition पार्टी के पास नहीं आ पाया है। ज्यादा जानकारी के लिए आप देखते रहिए India News.